काशी के पुराधिपति भगवान शिव और मां अन्नपूर्णा रूप में विराजमान मां पार्वती के प्रतिनिधि के रूप में अयोध्या में होने वाले प्राण प्रतिष्ठा समारोह में काशी विद्वत परिषद के आठ सदस्यों का एक दल शामिल होगा। परिषद के महामंत्री प्रोफेसर राम नारायण द्विवेदी ने दूरदर्शन से खास बातचीत में बताया कि भगवान भोलेनाथ व मां अन्नपूर्णा के प्रतिनिधि के रूप में काशी विद्वत परिषद का आठ सदस्यीय दल अयोध्या जाएगा। उन्होंने कहा कि इसके लिए हम काशी से भगवान भोलेनाथ को अर्पित ग्यारह चांदी के बेलपत्र, प्रभु श्री राम के भाई लक्ष्मण के लिए पीतांबरी वस्त्र, मोती की माला व मां अन्नपूर्णा को चढ़ाई हुई साड़ी, सिंदूर, सोलह श्रृंगार का सामान माता सीता के लिए काशी से ले जा रहे हैं। इसके साथ उन्होंने बताया कि हम लोग संस्कृत में प्रभु को जगाने के लिए दो मिनट का एक संस्कृत श्लोक भी बनाए हैं, जिसको हम लोग पहले बाबा को सुनाए, अब अयोध्या में यही श्लोक सुनकर प्रभु श्री राम को प्रातःकाल जगाया जाएगा। उन्नीस जनवरी को ये दल वाराणसी से अयोध्या के लिए प्रस्थान करेगा।
क्योंकि मकर संक्रांति का पूर्वकालिक ये महापर्व है, उसमें भगवान विश्वनाथ का षोडशोपचार पूजन किया गया और अभिषेक किया गया और चांदी के ग्यारह बिल्वपत्र भगवान शिव को समर्पित किए गए और उनसे प्रार्थना की गई कि भगवान भगवान श्री राम का जो भव्य प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव हो रहा है उसमें निर्विघ्न ये चीजें संपन्न हो जाएं और जिस प्रकार से बाल रूप श्री राम को आपने त्रेता युग में दर्शन देकर उनकी समस्त बाधाओं को दूर किया था, आज ये बिल्वपत्र वहां समर्पित होकर के भाव को प्रकट करेंगे कि किसी प्रकार की बाधा न आए, भगवान राम की इस बाल स्वरूप को किसी की नजर न लग जाए, ऐसे हमारे राम लला श्री राम के पास ये बिल्वपत्र जाएंगे। उनके साथ ही उन दोनों भाइयों के लिए, चूंकि लक्ष्मण उनके प्रधान सेवक की तरह उनके साथ हमेशा विराजमान रहते हैं, तो उनके छोटे भाई लक्ष्मण भैया के लिए और राम जी के लिए काशी से हम लोग रेशम का ये पीताम्बरी वस्त्र उनके लिए ले जा रहे हैं और माँ जानकी जी के लिए चुनरी, साड़ी और सिंदूर माँ अन्नपूर्णा को समर्पित करके ले जा रहे हैं। और।